glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, न्यूमेरिकल की इस बृहत श्रृंखला की वीडियो नंबर दो में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, जो पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर है उसकी वीडियो जो है बन रही है और ये दूसरी वीडियो में क्वेश्चन नंबर वन आपके मोबाइल स्क्रीन पे इस प्रकार से है। तो प्यारे बच्चों, आप इस क्वेश्चन को देखेंगे बच्चों, एक दस की घात ऋण तीन किलोग्राम द्रव्यमान तथा plus one point six ten to power minus nineteen coulomb से आवेशित जल की बूंद को ठीक संभालने के लिए आवश्यक वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों, आपने ये लिख दिया होगा बच्चों। तो बच्चों, इससे पहले थोड़ा सा आपको जानना है बच्चों कि यदि वैद्युत क्षेत्र में, ये ध्यान देना है बच्चों आपको, माना ये वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है और आप इसमें जो है किसी धन आवेश को, मान लीजिए ये धन आवेश है, इस धन आवेश को आप वैद्युत क्षेत्र में रख रहे हैं तो इस धन आवेश पर वैद्युत क्षेत्र की ही दिशा में एक बल लगता है। ठीक है बच्चों, तो वो बल हो जाएगा बच्चों क्यू ई। ठीक है बच्चों, एक कंडीशन तो ये है बच्चों, आपको ये ध्यान रखनी है। और मान लीजिए बच्चों ये वैद्युत क्षेत्र है और इस वैद्युत क्षेत्र में आप एक ऋण आवेश को रख रहे हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, क्या रख रहे हैं, एक ऋण आवेश को रख रहे हैं। तो इस ऋण आवेश पर जो है क्षेत्र की विपरीत दिशा में एक बल कार्य करेगा। ठीक है बच्चों, तो बल का परिमाण तो वही होगा बच्चों, लेकिन दिशा उसकी क्या होगी, उसके विपरीत होगी। अब यहाँ पर दिया क्या है, यहाँ पर दिया ये है बच्चों कि एक वैद्युत क्षेत्र है। ठीक है बच्चों, यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र में जो है हमने जो है एक आवेश रखा है, इस पर है one point six plus one point six into ten to power minus nineteen coulomb, तो इस पे क्या है, आवेश है। और ये इसका क्या है बच्चों, आवेश है। और इसका जो द्रव्यमान है ये तो आवेश है बच्चों, और इसका जो द्रव्यमान है वो है दस की घात ऋण तीन किलोग्राम।
ठीक है बच्चों, आपने जो है इसको कहाँ रखा है बच्चों, वैद्युत क्षेत्र में रखा है। तो क्या होगा बच्चों, ये वैद्युत क्षेत्र है बच्चों, इस प्रकार से वैद्युत क्षेत्र मैंने बना दिया है। तो जब आप वैद्युत क्षेत्र में रखेंगे तो ये प्लस आवेश है बच्चों, तो इसमें क्षेत्र की दिशा में क्या करेगा, एक बल कार्य करेगा। F is equal to जो मैंने अभी बताया था, कितना बताया था बच्चों, क्यू ई, और इसका भार जो है W बराबर एम जी, इसका जो भार है ये नीचे की ओर क्या करेगा, काउंट करेगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों, संतुलन की स्थिति में जो है बच्चों, ये जो बल है, ये जो बल है क्यू ई जो बल है वो इस भार को बैलेंस करेगा बच्चों। तो परिमाण के रूप में हम यहाँ पर कितना लिख दें बच्चों, क्यू ई, क्यू ई बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, एम जी हो जाएगा बच्चों। ठीक है बच्चों, तो आपने यहाँ पर ज्ञात क्या करना बच्चों, आपने यहाँ पर क्या ज्ञात करना है, आपको ई यहाँ पे ज्ञात करना है। तो ई कितना हो जाएगा बच्चों, एम जी अपॉन क्यू हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब इसकी वैल्यू आपने रखनी है बच्चों। एम की वैल्यू है दस की घात ऋण तीन है और जी की वैल्यू होती है बच्चों नाइन पॉइंट एट होती है और क्यू जो है बच्चों आपको दिया है, क्यू आपको दिया है, कितना दिया है बच्चों, one point six into ten to power minus nineteen आपको दिया है बच्चों। तो बच्चों इसमें ई निकालना है तो आप निकाल रहे होंगे बच्चों। हम क्या करेंगे बच्चों, हम जो है अंक को एक साथ लिख देंगे, 9.8 और 1.6 को एक साथ लिख दिया, और जो पावर्स हैं बच्चों ten to power minus three ये है और ये ten to power minus nineteen ऊपर जाके कितना हो जाएगा, ten to power plus nineteen हो जाएगा। और बच्चों इस प्रकार से जो है हम जो है इसको कितना लिख देंगे बच्चों, एक पॉइंट इसका दशमलव का, एक पॉइंट इसका दशमलव का, हम दोनों को हटा देंगे, अर्थात इसको भी 10 से गुणा कर देंगे, यहाँ भी 10 से गुणा कर देंगे। तो बच्चों ये 98 बाई सिक्सटीन हो जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा बच्चों, प्लस की 19 है माइनस की 3 है, तो 19 में से 3 को घटा देंगे बच्चों तो कितना हो जाएगा 16। ठीक है बच्चों, अब क्या कर देंगे, 16 से जो है इसको डिवाइड कर देंगे बच्चों। तो 16 से जब आप इसको डिवाइड करेंगे बच्चों तो ये आएगा बच्चों 6.125। ठीक है बच्चों, आप इसको डिवाइड कर लो, मैंने तो ये रफ में डिवाइड करके रखा है बच्चों। ठीक है, और into ten to power sixteen, और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी बच्चों, यूनिट कितनी हो जाएगी बच्चों, देखिए बच्चों ई बराबर क्या होता है बच्चों, एफ अपॉन क्यू जीरो होता है बच्चों। ये, ये तो इसका फॉर्मूला है। अगर इसकी यूनिट आपको लिखनी है तो एफ की यूनिट बटे क्यू की यूनिट, एफ की यूनिट क्या हो जाएगी बच्चों, न्यूटन हो जाएगी, और क्यू की यूनिट कूलाम हो जाएगी। ठीक है बच्चों, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, तो हमारा जो आंसर है, तो आंसर कितना आ गया बच्चों, ये आंसर कितना आ गया, आंसर कितना आ गया बच्चों हमारा, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी आई है, six point one two five into ten raise to power sixteen. ठीक है बच्चों, और न्यूटन पर कूलाम जो है इसकी वैल्यू आ गई बच्चों। ठीक है बच्चों, अब लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर दो की ओर। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर दो आपके मोबाइल स्क्रीन पर ये है बच्चों, आप इसको पढ़ लेंगे। भुजा ए वाले वर्ग के चारों कोनों ए बी सी डी में से प्रत्येक पर आवेश क्यू रखा गया है। बिंदु डी पर रखे आवेश पर लगने वाला बल ज्ञात कीजिए बच्चों। हमने इस डी बिंदु पर बल ज्ञात करना है। देखो बच्चों, ये वर्ग है ए बी सी डी, दिखाई दे रहा है बच्चों, सबकी भुजा कितनी है, भुजा तो ए होगी वर्ग की। देखो बच्चों, और वर्ग का जो डायगोनल होता है, ध्यान रखना बच्चों आपको, वर्ग का डायगोनल क्या होता है, भुजा का वर्गमूल दो गुना होता है बच्चों। तो कितना होगा वर्ग का डायगोनल, ए रूट टू हो जाएगा बच्चों। अब होगा क्या बच्चों, थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान देना, ये तो आपने लिख दिया होगा बच्चों क्वेश्चन। अब क्या होगा बच्चों कि एक दो और तीन, तीन कोनों में जो तीन आवेश रखे हैं वो इस आवेश पर क्या लगाएंगे, बल लगाएंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, क्या लगाएंगे, बल लगाएंगे। तो क्या होगा, बल जो है एक सदिश राशि है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ए पर जो आवेश रखा है, बी पर जो आवेश रखा है और सी पर जो आवेश रखा है, क्रमशः जो है इस डी पर रखे गए आवेश के ऊपर प्रतिकर्षण बल लगाएंगे और हमें जो है तीनों बलों का परिणामी इस बिंदु पर निकालना पड़ेगा बच्चों। तो सबसे पहले बच्चों हम निकाल देते हैं कि हमारे पास जो है डी पे, यहाँ पे डी पे जो है जो आवेश रखा है उस पे इन तीनों आवेशों के कारण कितना बल लगेगा बच्चों। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले हम ए के द्वारा कौन है डी पर, ये देखो। ठीक है बच्चों, मान लीजिए जो है एफ वन, एफ वन जो फोर्स है, एफ वन फोर्स को लिख, एफ वन फोर्स लिख देते हैं बच्चों। जो एफ वन फोर्स है वो फोर्स जो है बच्चों ए पर रखे, ए पर रखे आवेश के कारण जो डी पर रखे आवेश पर जो फोर्स लग रहा है बच्चों, तो कूलाम के नियम के अनुसार दोनों आवेश क्यू हैं और बीच की दूरी ए है, तो बच्चों कितना हो जाएगा बच्चों, कितना हो जाएगा बच्चों, one upon four pi epsilon zero, Q one की जगह पर भी क्यू है और क्यू टू की जगह पर भी क्यू है, और बच्चों ये दूरी कितनी है बच्चों, ए है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो कितना हो जाएगा ए स्क्वायर बच्चों। ए के कारण डी, ए के ए पर जो आवेश रखा है क्यू, उसके कारण डी पर रखे आवेश क्यू पर लगने वाला बल हो गया बच्चों। तो बच्चों कितना हो गया ये, ये कितना हो गया one upon four pi epsilon zero Q square upon A square. ठीक है बच्चों, ये फोर्स हो गया। अब हम क्या करेंगे बच्चों, अब हम जो है सी के कारण, ठीक है बच्चों, सी के कारण सी पर जो आवेश क्यू रखा है उसके कारण डी पर जो रखे आवेश पर लगने वाला बल। ठीक है बच्चों, मान लीजिए उसको एफ टू लिख देते हैं, तो one upon four pi epsilon zero, ठीक है बच्चों, ये आवेश क्यू है, ये भी आवेश क्यू है, तो कितना हो जाएगा क्यू इंटू क्यू बटे ए स्क्वायर। ठीक है, तो कितना हो जाएगा one upon four pi epsilon zero Q square upon A square. ठीक है बच्चों, ये तो हमने इसके कारण। अब बी बिंदु पर जो आवेश क्यू रखा गया है उसके कारण डी बिंदु पर जो आवेश क्यू है कितना फोर्स इस पे लगेगा बच्चों। ठीक है, मान लीजिए बच्चों मैंने उसको लिख दिया बच्चों एफ थ्री, तो कितना हो जाएगा, अब दूरी बदल गई है बच्चों, ये ध्यान रखना, दूरी बदल गई है, तो one upon four pi epsilon zero, आवेश तो दोनों क्या है बच्चों, क्यू और क्यू है, और लेकिन दूरी कितनी है बच्चों, ए रूट टू का स्क्वायर। ठीक है, तो कितना हो जाएगा बच्चों, one upon four pi, four pi epsilon zero Q square upon, यहाँ पर ए का स्क्वायर तो ए हो जाए, ए, ए, ये तो ए का स्क्वायर ए स्क्वायर हो जाएगा और अंडर रूट टू का स्क्वायर टू हो जाएगा, टू ए स्क्वायर ये हो जाएगा बच्चों। ठीक है बच्चों, अब बच्चों हमने क्या निकाला है थोड़ा यहाँ पर ध्यान देंगे। ए के कारण, ए के कारण, ए के, ए पर जो आवेश क्यू है उसके कारण डी बिंदु पर रखे आवेश क्यू वन पर लगने वाला बल कितना निकाला बच्चों, एफ वन। और सी के कारण, ये सी के कारण सी पर जो आवेश क्यू है उसके कारण डी पर रखे आवेश क्यू पर लगने वाला बल कितना निकाला बच्चों, एफ टू निकाला है। और बी पर रखे आवेश क्यू के कारण डी पर रखे आवेश क्यू पर लगने वाला बल कितना निकाला बच्चों, एफ थ्री निकाला बच्चों। अब बच्चों आपको यहाँ पे ध्यान देना है बच्चों, अब तीनों फोर्स जो हैं यहीं लाने हैं हमने इस एफ थ्री डायरेक्शन में, इस एफ थ्री जो आपका जो है बी डी डायरेक्शन है उसी में फोर्स को लाना है। तो बच्चों ये एफ वन एफ टू बराबर हैं, तो परिणामी कहाँ से जाएगा बच्चों? जब दो फोर्स बराबर होते हैं तो परिणामी बीच से जाता है बच्चों, ध्यान रखना बच्चों। यहाँ देखो एफ वन और एफ टू क्या है बच्चों, बराबर हैं, तो परिणामी कहाँ से जाएगा, एफ थ्री, एफ थ्री के डायरेक्शन में ही जाएगा। तो ये बीच में जाएगा तो ये पूरा 90 डिग्री का, तो ये दोनों एंगल कितने हो जाएंगे बच्चों, 45 हो जाएंगे। तो इस एफ टू का भी इधर हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आ जाएगा और इसका भी इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आ जाएगा। और बच्चों आप हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जानते हैं कैसे निकालते हैं बच्चों? तो बच्चों मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको बता देता हूँ किसी भी वेक्टर का वियोजन किस प्रकार से करते हैं बच्चों। देखिए बच्चों, मान लीजिए बच्चों ये कोई फोर्स है, ठीक है, और ये थीटा एंगल पर यहाँ पर आपको बता रहे हैं बच्चों, माना ये थीटा एंगल पे कार्य कर रहा है, तो इधर को जो है बच्चों इसका horizontal component F cos of theta और इधर इसका एफ साइन ऑफ थीटा जो इसका वर्टिकल कंपोनेंट है। तो बच्चों आप ही बताएंगे तो इस एफ टू का इधर हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना हो जाएगा बच्चों, ठीक है बच्चों। अब मैं टोटल फोर्स निकाल देता हूं यहाँ पे। तो प्यारे बच्चों टोटल फोर्स कितना हो जाएगा, मैं टोटल फोर्स निकालूंगा तो कितना हो जाएगा बच्चों, एफ वन, एफ वन और एफ टू के क्या आ जाएंगे, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आ जाएंगे। तो कितना हो जाएगा, F one cos theta, cos theta की जगह 45 और एफ टू का भी कितना हो जाएगा बच्चों, एफ टू कॉस 45 हो जाएगा, और एफ थ्री ऑलरेडी उसी डायरेक्शन में कार्य कर रहा है बच्चों। तो बच्चों आप जो है एफ वन और एफ टू के मान रख देंगे बच्चों इसमें, तो एफ बराबर एफ वन की वैल्यू कितनी है बच्चों, ये दिखाई दे रहा है आपको, ऊपर दिखाई दे रहा है one upon four pi epsilon zero Q square upon A square, ठीक है बच्चों, into cos of, cos of 45 degree, ठीक है बच्चों। एफ टू फोर्स भी सेम है, one upon four pi epsilon zero Q square बटे A square into cos of 45 degree, ठीक है बच्चों। और प्लस बच्चों एफ थ्री, एफ थ्री की वैल्यू दिखाई दे रही है बच्चों, सब आपको दिखाई दे रही है ना बच्चों। तो one upon four pi epsilon zero कितना है बच्चों, Q square, Q square upon two A square, ठीक है बच्चों। ये दिखा बच्चों, दिखाई दे रहा है सब आपको, ये देखिए। अब हम टोटल फोर्स निकाल देंगे बच्चों। तो कितना कॉमन है बच्चों, one upon four pi epsilon zero यहाँ भी है, यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो कॉमन आ जाएगा। तो one upon four pi epsilon zero मैंने कॉमन ले लिया है बच्चों। तो यहाँ कितना आ गया बच्चों, Q square upon A square, इसको भी मैंने बाद में कॉमन लेना है। और कॉस फोर्टी फाइव का जो वैल्यू होती है वो होती है वन अपॉन रूट टू, ठीक है बच्चों। और यहाँ अंदर कितना बच गया बच्चों, Q square upon A square, ठीक है बच्चों। और कॉस फोर्टी फाइव का कितना हो जाएगा, वन अपॉन रूट टू हो जाएगा। और बच्चों यहाँ पर कितना बचा, यहाँ पर कितना बचा, Q square, Q square upon two A square, ठीक है बच्चों। अब बच्चों थोड़ा यहाँ पर देखिए, ये ध्यान देंगे, ये देखो मैंने ऊपर कर दिया, एक बार पुनः देख लेंगे बच्चों। फिर कितना कॉमन है, Q square upon A square, Q square upon A square, Q square upon A square, ये कॉमन है। तो रिजल्टेंट जो फोर्स हो जाएगा, तो बच्चों वन अपॉन फोर पाई, ये देखिए बच्चों मैं ऊपर कर लेता हूँ, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा बच्चों। ये देखिए बच्चों कॉमन कितना था, one upon four pi epsilon zero, और अंदर से कॉमन कितना आ गया बच्चों, Q square upon A square. तो अंदर कितना बचा बच्चों, यहाँ पर कितना बचा, एक बटे रूट टू बचा बच्चों, ठीक है बच्चों। यहाँ पर भी कितना बचा, एक बटे रूट टू, और यहाँ कितना बचा, वन बाई टू। ये देखिए बच्चों वन बाई टू यहाँ पे बचा हुआ है। अब बच्चों आपको इसको सॉल्व करना है, तो आप इस ढंग से इसको सॉल्व करेंगे। थोड़ा बता देता हूँ बच्चों। तो ये कितना हो गया बच्चों, ये हो गया क्यू स्क्वायर तो ऊपर है बच्चों, और नीचे कितना आ गया बच्चों, four pi one four pi epsilon zero into A square. ये देखिए बच्चों ए स्क्वायर ये हो गया ना बच्चों। अब बच्चों यहाँ पर आपको ध्यान देना है, आपको one upon root two, one upon root two को जोड़ देना है। तो वैसे भी two upon root two, two upon root two होगा, लेकिन अगर बच्चों प्रॉब्लम होती है तो इसको, इसका एलसीएम ले लो, ये हो जाएगा वन प्लस वन और वन अपॉन टू को ऐसा ही रहने दो बच्चों, ठीक है बच्चों। हम आगे चलते हैं, इसको आगे करते हैं। तो ध्यान दीजिए, तो ये कितना हो गया बच्चों, Q square upon four pi epsilon zero A square, और ये हो जाएगा बच्चों टू अपॉन रूट टू, ठीक है बच्चों। और प्लस कितना हो जाएगा बच्चों, वन अपॉन टू। थोड़ा सा आपको इस बात का ध्यान रखना है बच्चों, जो टू होता है वो होता है root two into root two, ठीक है बच्चों। तो बच्चों हमने ये लिख दिया, तो कितना आ गया फोर्स, कितना आ गया बच्चों, ये आ गया Q square upon Four pi epsilon zero A square और यहाँ पर जो है हम क्या कर देंगे बच्चों, टू को लिख दें root two into root two by root two और प्लस वन अपॉन टू हो जाएगा बच्चों। यहाँ पर रूट टू से रूट टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ये दिखाई दे रहा बच्चों, ठीक है ना बच्चों। ये रूट टू से रूट टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। और अब हमारे पास जो है ये आ गया बच्चों, इसको ये देखिए मैं लास्ट में आपको बता रहा हूँ, तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon zero को अलग कर दो अगर करना चाहते हैं, और यहाँ पर क्यू स्क्वायर बटे ए स्क्वायर, और ये कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ ये कितना हो जाएगा बच्चों, root two plus one upon two, ठीक है बच्चों। तो बच्चों आपको ये प्रश्न कैसे दे सकता है, ये प्रश्न आपको क्या कैसे दे सकता है, ये तो आंसर आ गया बच्चों इसको। अब ऐसे क्वेश्चन आपके पास क्या-क्या आ सकते हैं बच्चों, मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं कि क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो जहां पर ए भुजा लिखा है वो आपको इसकी वैल्यू दे देगा, दो मीटर या ए दो सेंटीमीटर दे देगा। और यहाँ पर जो ये आवेश हैं इनको क्या कर देगा बच्चों, इसकी वैल्यू भी दे देगा और अलग-अलग भी दे सकता है। तो यदि आपको एक क्वेश्चन आ जाता है बच्चों तो आप सारे क्वेश्चन कर सकते हैं बच्चों। तो अब लिए चलते हैं आपको अगली क्वेश्चन की ओर। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन पे ये है बच्चों। तो बच्चों पढ़ लीजिए बच्चों, दो बिंदु आवेश प्लस फोर ई तथा प्लस ई परस्पर ए दूरी पर स्थिर हैं, ठीक है बच्चों। एक तीसरे बिंदु आवेश क्यू को दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा पर कहाँ रखें कि वह संतुलन में हो, ठीक है बच्चों। तो बच्चों इस क्वेश्चन पर आपको बहुत सारे क्वेश्चन भी बन सकते हैं। यहाँ पर प्लस फोर ई की जगह और ई की जगह पर आपको कुछ भी दे सकता है और दूरी भी आपको दे सकता है, ठीक है बच्चों। तो आपको ये निकालना है। तो बच्चों थोड़ा सा आप ध्यान देंगे और आप इसको लिख भी रहे होंगे। प्यारे बच्चों न्यूमेरिकल जो है बच्चों थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती बच्चों, और प्रैक्टिस करेंगे तो आपको न्यूमेरिकल आ जाएंगे बच्चों। तो देखिए बच्चों आप धैर्यपूर्वक और शांति से जो है पहले प्रश्न को पढ़ेंगे, उस पर मनन करेंगे और देखेंगे कि उसमें दिया क्या है, आपको करना क्या है और आपको उसमें कौन से फॉर्मूले यूज करने हैं बच्चों। तो देखिए बच्चों यहाँ पर क्या बोल रहा है, यहाँ पर आपके पास जो है बच्चों दो आवेश हैं, ये बना दिया बच्चों आपने, ये देखिए आपने दो आवेश ये स्थिर हैं बच्चों यहाँ पे, ठीक है बच्चों। यहाँ पर जो है प्लस फोर ई आवेश है और यहाँ पर प्लस ई आवेश है बच्चों, ठीक है बच्चों, ये दिया है। और परस्पर कितनी दूरी पर है बच्चों, ये पूरी कितनी दूरी पर है बच्चों, ये ए दूरी पे स्थित है, ठीक है बच्चों। और आपको इसमें न्यूमेरिकल में ए की वैल्यू दे सकता है, कोई भी क्वेश्चन बन सकता है बच्चों। अब कह रहा है कि आपने एक तीसरा आवेश रखना है इनके बीच में, जहां पर वो संतुलन की अवस्था में हो जाएं, ठीक है बच्चों। मान लीजिए मैं इस बिंदु पे एक आवेश को रख देता हूं जो उसने दे रखा है बच्चों। उसने कह रहा है कि एक क्यू आवेश यहाँ बीच में रखना है बच्चों। तो प्यारे बच्चों थोड़ा सा ध्यान देंगे, ये आवेश की प्रकृति धन है, ये धन है, तो क्या होगा, ये प्लस फोर ई जो है इस क्यू पर क्या लगाएगा, प्रतिकर्षण बल लगाएगा बच्चों, ठीक है। तो प्रतिकर्षण बल लगाएगा तो उस फोर्स की डायरेक्शन ये हो जाएगी, ठीक है। ये एफ वन किसके द्वारा बच्चों, साफ दिखाई दे रहा है, प्लस फोर ई के कारण क्यू आवेश पर लगने वाला प्रतिकर्षण बल, तो इधर को मारेगा धक्का, ये प्लस ई क्या करेगा, इस क्यू पे इधर को धक्का मारेगा, प्रतिकर्षण बल लगाएगा, तो वो फोर्स हो जाएगा बच्चों एफ टू। और अगर परिमाण, अगर ये डायरेक्ट वेक्टर के रूप में लिखेंगे तो आप इस प्रकार से लिखेंगे, और परिमाण के रूप में आपको ये लिखने हैं बच्चों। तो बच्चों यहाँ पे, यहाँ पर हमने इसको रखा है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर ये संतुलन में कब रहेगा बच्चों, जब ये दोनों फोर्स आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, ठीक है बच्चों। तो ये संतुलन में यहाँ पे रहेगा बच्चों। तो बच्चों हमने दोनों फोर्स निकालने हैं बच्चों। तो प्यारे बच्चों आइए हम दोनों फोर्सों को निकालते हैं बच्चों। तो एफ वन, तो सबसे पहले बच्चों कूलाम का फोर्स तो आपको आ जाता है बच्चों। तो कूलाम का फोर्स कितना होता है बच्चों, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ F is equal to one upon four pi epsilon zero Q one Q two और बटे आर स्क्वायर। ये तो कूलाम का फोर्स होता है बच्चों, ये आपको आ जाता है बच्चों। अब यहाँ पर आपको एक चीज का ध्यान रखना होगा बच्चों, ठीक है बच्चों। यहाँ पर टोटल डिस्टेंस कितनी दी है बच्चों, ए दी है, ठीक है बच्चों। मान लीजिए, मान लीजिए बच्चों ये डिस-, चलो ये मान लेते हैं बच्चों, मान लीजिए पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ठीक है, दिखाई दे रहा है, और ये पॉइंट यहाँ पे सी है। मान लीजिए ये दूरी, ये दूरी x दे देता है, ठीक है बच्चों, मान लो ये x दूरी पर है, तो ये पूरी दूरी जब a है और ये x मान ली है बच्चों, तो प्यारे बच्चों ये दूरी कितनी हो जाएगी, a माइनस एक्स। ये आपको ध्यान रखना है बच्चों। तो प्यारे बच्चों चलते हैं हम फोर्स F1 को निकालते हैं। ध्यान रहे फोर्स F1 क्या है, मैंने क्या कहा था बच्चों, फोर्स F1 क्या है, ये प्लस फोर ई और इस Q के बीच लगने वाला प्रतिकर्षण बल है। तो ए, ये कितना हो जाएगा बच्चों, one upon four pi epsilon zero, एक आवेश तो प्लस फोर ई है और दूसरा आवेश कितना है बच्चों, Q है, और बीच की दूरी कितनी है बच्चों, x है, तो x स्क्वायर हो जाएगा बच्चों, इक्वेशन नंबर वन हो जाएगा। और F2 जो फोर्स है बच्चों, F2 फोर्स किसके बीच कार्य कर रहा है, प्लस ई और Q के बीच, तो ये तो वही रहेगा बच्चों, one upon four pi epsilon zero, यहाँ पर प्लस ई हो गया इंटू क्यू, और दूरी कितनी होगी बच्चों, a minus a minus x का होल स्क्वायर, समीकरण नंबर दो। अब प्यारे बच्चों ये संतुलन में तब रहेगा बच्चों जब ये दोनों फोर्स संतुलन में क्या हो जाएगा बच्चों, संतुलन, संतुलन की स्थिति में, संतुलन की स्थिति में क्या हो जाएगा, F1 is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, F2 हो जाएगा बच्चों। तो रख दीजिए बच्चों F1 बराबर F2, साफ दिखाई दे रहा है आपको, one upon four pi epsilon zero four E into Q by x square is equal to one upon four pi epsilon zero E into Q by A minus X का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, प्यारे बच्चों, जब इक्वल साइन के दोनों ओर राशियां मल्टीप्लिकेशन में रहती हैं, गुणा में रहती हैं, तो वो दोनों ओर से कट जाती हैं बच्चों। तो one upon four pi epsilon zero, one upon four pi epsilon zero cut जाएगा बच्चों, क्यू से क्यू भी कट जाएगा, ई से ई भी कट जाएगा बच्चों। ठीक है, अब क्या बचा यहाँ बच्चों, आपके पास कितना बचा दिखाई दे रहा बच्चों आपको, यहाँ फोर बचा, ये फोर बचा, और यहाँ कितना रहा बच्चों, एक्स स्क्वायर रहा। यहाँ कितना रहा बच्चों, यहाँ कितना रहा, ऊपर तो वन रहा बच्चों, और नीचे कितना रहा बच्चों, ए माइनस एक्स का होल स्क्वायर।
अब हमको यहाँ भी स्क्वायर के रूप में लाना है और यहाँ भी स्क्वायर के रूप में लाना है, और वो स्क्वायर को क्या कर देना है बच्चों, हटा देना है ना बच्चों। तो इसको हम कितना लिख सकते हैं बच्चों, टू अपॉन एक्स स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं हम, टू अपॉन एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना बच्चों, क्योंकि दो का स्क्वायर तो चार हो गया, एक्स का स्क्वायर हो गया। और यहाँ कितना लिख सकते हैं बच्चों, one upon one upon A minus X का होल स्क्वायर लिख सकते हैं बच्चों। ये देखिए, अब दोनों ओर का स्क्वायर को हटा देंगे, दोनों ओर का स्क्वायर हटा देंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा two upon x is equal to one upon A minus x. अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो बच्चों, तो कितना हो जाएगा बच्चों, two into A minus x is equal to कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। अब दो से इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो बच्चों, तो two A minus two A minus two x is equal to कितना हो जाएगा, एक्स। देखो बच्चों, यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है आपको थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा बच्चों, ठीक है बच्चों। अब इधर देखिए, हमको तो एक्स निकालना है, है ना बच्चों, एक्स निकालना है ना बच्चों हमको, तो टू ए इक्वल टू कितना हो जाएगा बच्चों, एक्स प्लस टू एक्स हो जाएगा ना बच्चों। तो ये तो बहुत आसान है बच्चों, ये तो आपको ऐसे भी कर लेंगे आप। तो ये कितना एक्स हो गया बच्चों, थ्री एक्स, थ्री एक्स बराबर कितना हो गया बच्चों, टू ए हो गया ना बच्चों। तो एक्स बराबर कितना हो गया बच्चों, टू ए बाई थ्री, ठीक है बच्चों। तो ये एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, टू ए बाई थ्री, इतने distance two A by three distance पर आपको रखना है, ठीक है बच्चों। अब परीक्षा में आपको ए की वैल्यू दी होगी, ठीक है बच्चों। मान लीजिए ए की वैल्यू जो है सिक्स है, छः सेंटीमीटर है, तो कितना हो जाएगा बच्चों, तीन दूनी चार, चार सेंटीमीटर पर रखना पड़ेगा। किससे, किससे बच्चों, यहाँ देखिए बच्चों, थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा बच्चों आपको, यहाँ पर थोड़ा लिए चलता हूँ आपको। x की वैल्यू कितनी आई बच्चों, टू ए बाई थ्री हो गया। तो जो प्लस फोर ई आवेश है उससे कितनी दूरी पर रखना पड़ेगा, टू ए बाई थ्री दूरी रखना पड़ेगा। और अगर हम बोलेंगे प्लस ई से कितना रखना पड़ेगा बच्चों, तो ए में से आप कितना घटा देंगे बच्चों, ए में से एक्स की वैल्यू घटा देंगे बच्चों, ठीक है बच्चों। तो एक आवेश से इतनी दूरी पर रखेंगे आप, इससे कितने पर रखेंगे, तो एक्स तो निकाले रखा है, आप उसमें से क्या कर देंगे, ए में से एक्स को घटा देंगे बच्चों, तो आपका ये आंसर आ जाएगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों, हम लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर चार की ओर। प्यारे बच्चों, ये वीडियो थोड़ा बड़ी बननी है क्योंकि यहाँ पर हमारे न्यूमेरिकल हो रहे हैं, तो आप चैनल पर बने रहेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देंगे, बेल आइकन को दबा दीजिए और नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए बच्चों। तो लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर चार की ओर।
तो बच्चों क्वेश्चन नंबर चार आपके मोबाइल स्क्रीन पे ये है बच्चों। तो प्यारे बच्चों आप पढ़ना प्रारंभ कर दीजिएगा। तो आपने पढ़ना प्रारंभ कर दिया होगा बच्चों। देखिए बच्चों क्या कह रहा है, दो बिंदु आवेश plus five into ten to power minus nineteen coulomb व plus ten into ten to power minus nineteen coulomb एक मीटर की दूरी पर पृथक स्थित है, अलग अलग, ठीक है। दोनों आवेशों को जोड़ने वाली रेखा के किस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी। ठीक है बच्चों, अब हमने क्या निकालना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है कि कहां पर वो क्या हो जाएगी बच्चों, शून्य हो जाएगी। तो प्यारे बच्चों आपको टाइम दे रहे हैं कि आप क्वेश्चन को तब तक स्क्रीनशॉट ले लेंगे बच्चों, लिखने में थोड़ा देरी होगी बच्चों। तो बच्चों चलो आप लिखते रहिए, हम इसका फिगर बनाते हैं बच्चों। तो देखिए बच्चों क्या कह रहा है, इधर देखिए ध्यान से, न्यूमेरिकल को आपको बहुत अच्छे ढंग से पढ़ना है बच्चों, और पढ़ने के बाद तब जो है उसको हल करने की कोशिश करनी चाहिए बच्चों। तो देखिए बच्चों, दो आवेश है ना आपके पास, है ना बच्चों, दो आवेश है ना। ये मान लीजिए ए बिंदु है और मान लीजिए बच्चों यहाँ पे मैं बना देता हूँ, ये बी बिंदु बना देता हूँ, तब तक आप क्वेश्चन को लिख भी रहे होंगे बच्चों। तो आपने ए पर कितना आवेश रखा है बच्चों, कितना आवेश रखा है बच्चों, पांच गुणा, अब आप प्लस को लिखते हैं या नहीं लिखते हैं बच्चों, वो अंडरस्टूड है, पांच गुणे दस की घात ऋण उन्नीस कूलाम आवेश यहाँ पे रखा है। और यहाँ पे कितना रखा बच्चों, दस गुणा दस की घात ऋण उन्नीस कूलाम। देखिए बच्चों, एक क्वेश्चन करने के बाद आपको कितने भी क्वेश्चन आपको पूछ सकता है बच्चों। अब क्या कह रहा है, इन दोनों के बीच की दूरी जो है बच्चों एक मीटर है। ठीक है, कितनी मीटर है, एक मीटर है बच्चों। मैंने यहाँ पर एक लिखा है, केवल मीटर नहीं लिखा बच्चों, वो अंडरस्टूड है, अपना आप ही आ जाएगा बच्चों। तो हम क्या कह रहे हैं, इन आवेशों को जोड़ने वाली रेखा के किस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, शून्य होगी। आप कहीं पर भी जो है एक बिंदु ले लो बच्चों। ठीक है बच्चों, मान लीजिए मैं यहाँ पर एक बिंदु ओ ले लेता हूं और कहता हूं यहां पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी है, शून्य है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ध्यान देंगे, ए और बी के बीच की दूरी तो दी है, लेकिन ये दूरियां आपको नहीं दी हैं, आपको माननी पड़ेगी बच्चों। मान लीजिए ए से ओ की दूरी एक्स है। ठीक है बच्चों, ए से ओ की दूरी एक्स है, तो स्वाभाविक तौर पे जब पूरी दूरी ए है, ये आपने x मान ली, तो प्यारे बच्चों ये इधर वाली दूरी कितनी हो जाएगी बच्चों, ये हो जाएगी बच्चों वन माइनस एक्स, होगी नहीं होगी बच्चों? ये तो बहुत सिंपल सा है, आपको आ जाता है बच्चों। अब देखिए बच्चों, अब आप इस ऊपर कैसे वैद्युत क्षेत्र का परीक्षण करेंगे बच्चों। तो प्यारे बच्चों आपको यहाँ पर क्या रखना पड़ेगा, परीक्षण आवेश रखना पड़ेगा बच्चों। देखिए बच्चों यहाँ पर आप एकांक धन परीक्षण आवेश को रखेंगे, ठीक है ना, तभी तो पता चलेगा कि वैद्युत क्षेत्र कितना होगा बच्चों। और बच्चों आपने इससे पहले पढ़ा है बच्चों, मैं आपको बता दूं कि बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र कितना होता है। प्यारे बच्चों थोड़ा ध्यान देंगे। ये देखिए बच्चों, मान लीजिए यहाँ पर कोई आवेश Q है, ठीक है, इसका वैद्युत क्षेत्र हमको निकालना, ये O पर है और इस P बिंदु पर, ये P बिंदु है, इस P बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है जो कि R दूरी पर है। तो आप यहाँ पे एक एकांक धन परीक्षण आवेश रखते हैं, इसलिए रखते हैं कि इसका क्षेत्र नगण्य माना जाता है, ये इसके क्षेत्र को डिस्टर्ब नहीं करता है बच्चों, इसलिए टेस्ट के तौर पे बहुत छोटा सा धन परीक्षण आवेश यहाँ पे रखते हैं बच्चों। तो प्यारे बच्चों इसके लिए सूत्र निकाला होगा आपने, यहाँ पर तो नहीं निकालूंगा। इसका सूत्र आता है इस आवेश के कारण इस P बिंदु पर कितना क्षेत्र होगा, तो इसकी वैल्यू आती बच्चों one upon four pi epsilon zero K. अगर माध्यम है के आएगा, निर्वात है तो के नहीं लिखना बच्चों, Q बटे आर स्क्वायर। ये देखो बच्चों, ये आवेश का परीक्षण आवेश कहीं नहीं आता है, जिस आवेश ने क्षेत्र बनाया है वही आवेश यहाँ पर आ रहा है बच्चों। अब आप हमें ये बताएंगे बच्चों कि जब यहाँ पे धन परीक्षण आवेश आप रखेंगे तो क्या होगा, इसके कारण वैद्युत क्षेत्र इधर को होगा बच्चों। ये देखिए, ये वैद्युत क्षेत्र इधर को होगा। ये E1 किसके कारण है बच्चों, ये E1 किस आवेश के कारण है, पांच गुणा दस की घात ऋण उन्नीस कूलाम के कारण है। और इस आवेश, ये दस गुणा दस की घात ऋण उन्नीस कूलाम का आवेश इस परीक्षण आवेश को इस दिशा में क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा। तो जिधर बल की दिशा होगी उधर ही वैद्युत क्षेत्र की दिशा भी होगी बच्चों। तो E1 और E2 आ गया आपको, ठीक है। तो इस बिंदु पर E1 और E2 बराबर होने हैं बच्चों, तो निकाल दीजिए बच्चों E1 और E2 इस सूत्र के द्वारा, इस सूत्र के द्वारा आपको E1 E2 निकालने हैं बच्चों। तो प्यारे बच्चों लिए चलते हैं आपको E1 की ओर। ये देखिए E1 कितना हो जाएगा बच्चों, बताइए बच्चों, one upon four pi epsilon zero और आवेश कितना बच्चों, ये किसके कारण है, ये ई वन इसके कारण है, तो कितना हो जाएगा बच्चों, पाँच गुणे दस की घात ऋण उन्नीस। ये देखो बच्चे, ये देखो आवेश आया ना, अब बटे आर स्क्वायर, दूरी कितनी मानी बच्चों, एक्स मानी है, तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये इक्वेशन नंबर वन हो जाएगा बच्चों। अब ई टू किसके कारण माना है बच्चों, ई टू इसके कारण माना है, ठीक है बच्चों। तो दूरी कितनी है, वन माइनस एक्स है, आवेश कितना है दिखाई दे रहा है बच्चों, तो कितना हो जाएगा बच्चों, one upon four pi epsilon zero, आवेश कितना है दस गुणे दस की घात ऋण उन्नीस, और दूरी कितनी है बच्चों वहां से one minus one minus x का whole square, equation number two. अब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, शून्य कब होगी, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य कब होगी बच्चों, जब परिणामी क्या होगा, इनका परिणामी क्या होगा, शून्य होगा। तो परिणामी शून्य होगा तो क्या हो जाएगा, ई वन बराबर ई टू। जब ई वन बराबर ई टू होगा तो परिणामी क्या हो जाएगा, शून्य। इधर भी उतना ही जो है तीव्रता है, इधर भी उतनी तीव्रता है, तो परिणामी कितना हो जाएगा बच्चों, शून्य हो जाएगा, ठीक है ना बच्चों, आ रहा ना बच्चों आपको। अब देखिए बच्चों, आपको ये दोनों बराबर करने हैं बच्चों। तो ई वन दिखाई दे रहा है बच्चों आपको, ये देखिए ई टू दिखाई दे रहा है ना बच्चों आपको, तो आपको बराबर कर देना है बच्चों। तो कितना हो जाएगा बच्चों, one upon four pi epsilon zero पाँच गुणा दस की घात ऋण उन्नीस बटे x square is equal to one upon four pi epsilon zero दस गुणा दस की घात ऋण उन्नीस बाई वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। अब आपको फिर वही करना है बच्चों। देखिए बराबर के दोनों ओर जो है गुणा में है तो ये कट जाएंगे बच्चों, ये कट गया बच्चों, ये कट गया ना बच्चों, ठीक है। अब कितना आ गया बच्चों, यहाँ कितना आ गया, यहाँ आ गया पाँच गुणा दस की घात ऋण उन्नीस और बटे एक्स स्क्वायर। यहाँ कितना आ गया बच्चों, फिलहाल लिख देते हैं दस गुणा दस की घात ऋण उन्नीस, ठीक है बच्चों, बटे वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। ये भी कट गया बच्चों, दस की घात ऋण ये भी कट गया है, ये देखिए बच्चों कट रहा है ना बच्चों, ये देखिए। फिर आगे लिए चलते हैं और आगे फिर काटेंगे बच्चों, तो फाइव बटे कितना है, x square is equal to ten by one minus x का होल स्क्वायर। फिर इस फाइव से ये भी कट जाएगा बच्चों, ये टू हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना बच्चों, है ना। अब देखिए बच्चों, अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई इसको कर देंगे बच्चों, तो कितना हो जाएगा बच्चों, टू एक्स स्क्वायर बराबर वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, अब बच्चों आप हमें बताएंगे कि मैं टू को क्या लिख सकता हूँ बच्चों, इसको लिख सकता हूँ रूट टू का स्क्वायर। ध्यान दीजिए बच्चों, टू को क्या लिखा जा सकता है, रूट टू का होल स्क्वायर, है ना बच्चों। तो यहाँ पर कितना लिख दूं मैं, रूट टू एक्स का whole square is equal to one minus x का होल स्क्वायर। दोनों ओर से रूट को आप हटा, सॉरी बच्चों, दोनों ओर के स्क्वायर को हटा दीजिए, तो कितना हो गया रूट टू एक्स बराबर वन माइनस एक्स। हमको एक्स की वैल्यू ज्ञात करनी है, कितनी दूरी पर है वो बिंदु। ठीक है बच्चों, तो कितना हो जाएगा रूट टू एक्स प्लस, ये देखिए बच्चों मैं ऊपर कर लेता हूँ, root two x plus x is equal to one. तो एक्स को कॉमन ले लो तो कितना हो जाएगा one plus root two is equal to one हो जाएगा बच्चों। ठीक है ना बच्चों, ये देखिए बच्चों, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, x की value one upon one plus root two. ठीक है बच्चों, और वन अपॉन वन प्लस इसकी वैल्यू कितनी होती है बच्चों, वन पॉइंट फोर वन फोर के लगभग होती है बच्चों। आप इसको देख लेंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, और बच्चों जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो बच्चों ये आ जाएगा zero point four one four metre. ठीक है बच्चों, ये देखिए, ये तो कहाँ किस आवेश से आया बच्चों, ये किस आवेश से आया, यहाँ ध्यान दीजिए बच्चों, ध्यान दीजिए, ये किस आवेश से आया बच्चों, ये पाँच गुणा दस की घात ऋण उन्नीस कूलाम से आया, ये एक्स आ गया ना। अगर आपको इस आवेश से दूरी निकालनी है तो वन में से आप क्या करेंगे, पॉइंट फोर वन फोर को घटा देंगे बच्चों, तो इस प्रकार से ये आ जाएगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों बहुत बहुत धन्यवाद, अगली वीडियो की प्रतीक्षा में। और अब आपको जो है बच्चों अगली वीडियो इसी चैप्टर की मिलने वाली है बच्चों। तो बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।